नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
रायपुर में जगन्नाथपुरी मठ के शंकराचार्य निश्चलानंद सरस्वती ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ के खिलाफ नाराजगी जाहिर की। उन्होंने कहा कि 22 जनवरी को अयोध्या में जो आयोजन हो रहा है वो चुनाव के चलते हो रहा है। मोदी और योगी उत्तर प्रदेश में तीन पाकिस्तान बनाने की नींव डाल रहे हैं। निश्चलानंद ने कहा कि प्राण प्रतिष्ठा का काम संतों का है, वहां नेता क्या करेंगे। इन सब उत्सव में मैं जाना उचित नहीं समझता। मोदी गर्भगृह में प्राण प्रतिष्ठा करेंगे और हम बाहर ताली बजाते बैठे रहेंगे, ये उचित नहीं है। शंकराचार्य ने कहा कि भारत में एशिया स्तर की मस्जिद पहले से है और अब अयोध्या में पांच एकड़ भूमि में विश्व स्तर की भव्य मस्जिद बनाने का काम होगा। मथुरा और काशी में भी ऐसा ही होगा। अभी मोदी और योगी तो खुश हो रहे हैं, लेकिन कालांतर में मोदी और योगी तीन नए पाकिस्तान बनाने की नींव डाल रहे हैं। रावाभाटा स्थित अपने आश्रम में शंकराचार्य ने कहा कि मंदिर बनने में अभी डेढ़ वर्ष से भी अधिक का समय लगेगा। इतनी जल्दबाजी क्यों है, आप समझ सकते हैं, आगे चुनाव है। उन्होंने कहा कि जो भौतिकवादी होते हैं वह केवल वर्तमान की दृष्टि रखते हैं। मैंने भविष्य की दृष्टि से हस्ताक्षर नहीं किया। इतने साल बाद रामलला प्रतिष्ठित हो रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। बरसों से उलझा हुआ काम संभल रहा है, लेकिन शास्त्रीय विधि से उनकी प्रतिष्ठा नहीं होगी, यह तो सिद्ध हो गया। शंकराचार्य ने आगे कहा कि नेताओं ने पहले श्रमजीवी, बुद्धिजीवी के आधार पर बांट दिया, फिर स्वर्ण और असवर्ण में जनता को बांटा, अब आदिवासी और आगंतुक में बांट रहे हैं। जनता को बेवकूफ बनाकर सत्ता पर बैठते हैं देश के नेता। शंकराचार्य ने कहा कि भाजपा के शासनकाल में भी हिंदुओं को क्रिश्चियन बनाने का प्रकल्प प्रोजेक्ट चल रहा है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।